सिनेमा की सुटिंग सेट पर बहुत सारे सामान परे रहते हैं, जिन में से कुछ समान के पीछे का इतिहास भयानक होता है। वैसे ही है एक आयना जो कौमुली का नाम की एक अक्ट्रेस की थी। कौमुली का बहुत ही अच्छे अक्ट्रेस थी। उसका सपना था कि वो एक दिन सिनेमा की दुनिया का एक बड़ा स्टार बनेगा। और इस साल का बेस अक्ट्रेस का अवर्ड वही जिते ही। इसके लिए वो खुब मैनत करती थी कॉमलीका जिस चरित्र का अभिनाय करती थी उस चरित्र में एकदम ढल जाती थी वो जब अभिनाय करती थी तब देखने वाले लोग एकदम हैरान हो जाते थे वाउ, बहुत खुब कॉमलीका कोई जवाब नहीं तुमारे अभिनाय का अखरी सीन है, एक उची पहारी के किनारे से हिरोईन सुसाइट कर लेती है, एलो, कल का डायलग, कल सुबा साथ वजे हम लोग पहारी के लिए निकलेंगे। कामलिका जब एक्टिंग कर रहे थी, तब नजाने कहां से एक बड़ा सा मक्री उसकी पैर के उपर चर जाती है। कर तो रही है साइड रोल, पर नखरे देखो, जैसे हिरोईन है, उसे अब एक खुद का आइना चाहिए। कुछ मिले तो। ट्रांक पे थोड़ा ढूनने पे उसको कमलिका का आइना मिल जाता है। यहां एक आइना है तो यहीं दे देता हूँ। प्रोड़क्शन बोई आइना ले जाकर रोशनी को दे देता है। रोशनी तब आइने में देखकर अपना मेक अप करने लगी। उस समय बाद रूम का लाइट ओन ओफ होने लगा। अरे यह क्या हो रहा है। लगता है लूस कनिक्शन हो रहा है। फिर लाइट एक दम ओफ हो गई। और तब आइने से कमलिका का भूद बाहर निकालके रोशनी को देखने लगी। रोशनी यह सब समझ पाती। उससे पहले ही कमलिका रोशनी के अंदर घुज गई। और रोशनी के सरीर पर कबजा कर लिया। कमलिका तब रोशनी को सूटिंग सेट पर लेके गई। वहाँ जाके किसी को कुछ बताए भीना एक चेर लेके बैट गई। रोशनी का वर्ताव सबको अजीब लगा। पर किसी ने कुछ पूछा नहीं क्यूकि रोशनी थोड़ी सी नक चरी थी। इसलिए उसे कोई कुछ कहता नहीं था। फिर डिरेक्टर आके रोशनी को सीन समझाने लगा। रोशनी तुम रेडी हो। इस सोट में तुम्हारा एक्सप्रेशन ही मेन है। तुम्हारे पती को टेररिस्ट उठा के ले गए। तुम बहुत डरी हुई हो। ठीक है। बहुत इमोशनल सीन है। थोड़ा फिलिंग के साथ करना। आपको इतना समझाने की जरूरत नहीं। मैंने कहा ना मैं कर दूँगी। ये सोनके डिरेक्टर भी थोड़ा घबरा गया। फिर रोशनी उठके स्पोर्ट पे आ गई। रोल, कैमरा, एक्शन। आपकार, तुम किस हाल में हो। वो लोग तुमारे साथ नजाने क्या वर्ताब कर देहे है। रोशनी के आक्टिंग डिरेक्टर भी तंग रहे गए। कट। बहुत खुब रोशनी, एकदम रियल लग रहा था। ठैंक्यू सर। रोशनी के सरीर में बसी कमली का हर किरदार को इतनी अच्छे से प्ले कर रही थी कि चारो तरफ रोशनी के नाम फैल गई। जल्दी उसे हिरोईन की रोल के सराहा गया। ये सब देखके रोशनी के सरीर में बसी कमली का बहुत खुश हुई। उसे अपनी अधूरी सपना पुड़ा हुते हुए दिखाई देने लगी। एक दिन इंटरव्यू में। अशे ही बित्तर रहा। रोशनी इस दौड़ान बहुत सरे मुवी में काम किया। और सब ने उसके कामों को बहुत पसंद किया। कोबली का भी बहुत खुश थी। लेकिन रोशनी इस सबसे बहुत ही दुखी थी। और अक्सर अकेले में वो कमली का से मुच्टी के लिए रोती रहती थी। बता नहीं पाती थी। क्यूंकि पुरे दीन कमली का रोश्नी के सरीर पर कबजा करके रखती थी। लेकिन उसके पुराने डिरेक्टर को रोश्नी के वर्ताफ से शक होने लगा। रोश्नी, क्या बात है? तुम आजकल बात बहुत कम करती हो। कोई परिशानी है क्या? नहीं सर, काम करने आती हूँ, इसलिए मन लगा के काम करती हूँ, बस। एक बात पुछू रोश्नी? जी सर, पुछिए। मैं तुमको शुरू के दिनों से जानता हूँ, तुम्हारी एक्टिंग करने का स्टाइल, लास्ट कुछ महिनों से अचानक ही कुमलिका की तरह हो गई है, इसका राज क्या है? कुछ चीज को राज रहने देना चाहिए सर, लगता है सेट रेडी हो गया है, मैं रेडी हूँ, चलिए काम शुरू करते हैं डिरेक्टर को लगने लगा कुछ सही नहीं है, लेकिन उसने भी बात को बढ़ाया नहीं फिर वो दिन आई, जिस दिन का कमलिका को बरसो से इंतेजार थी, रोष्णी को बेस्ट एक्ट्रेस ऑफ दी यर्ट की एवार्ड मिला आखिर मेरा सपना सच हो ही गया, अब तुम्हें जरूर मुक्ती दे दूँगी कमलिका रोष्णी को उसे पहारी के किनारे ले आई, जहां से वो खुद गिर गए थी मुझे यहां क्यों लाई, आपका तो सबना पूरा हो गया, अब मुझे छोड़ दीजिये न जरूर, लेकिन ऐसे नहीं, तुम्हें मैं जिन्देगी से ही मुक्त कर दूँगी तुम अगर जिन्दा रहे, तो कमलिका का राज सबको पता चल जाएगा, ये मैं होने नहीं दूँगी नहीं, ऐसा मत किजिये, मुझे जाने दीजिये कमलिका रोष्णी के कोई भी बात नहीं सुनी, और उसे धक्का देके नीचे गिरा दिया और रोष्णी के जीवन कभी अन्थ हो गया, और वो आयना भी अपने आप तूट गई